बिजली चोरी के मामलों में सुनवाई के दौरान साहब की मनमानी नहीं चली गीजिया और जब विबाग ने वीसियार के मामलों के निस्तारण को लेकर अभियानताओं की नकेल कसी है नई कवायत के तैद अब मौखिक आदेशों पर विसियार के मामनों का निस्तारण नहीं होगा, बखायदा सक्षम अभियंता को स्पिकिंग ओर्डर के जरिये स्पष्ट करना होगा, ये रिपोर्ट देखे बिजली कंपनियों में बिजली चोरी के प्रकर्णों की सुनवाई के दोरान अभियंताओं की मनमानी किसी से छिपी नहीं है, इस मनमानी पर लगाम कसने, सतरकता जांच में पारदर्शिता एवं सतरकता जांच प्रतिवेदन के दुरूपयों को रोकने के लिए, राजस्था जारी मौखिक आदेशों की परंपरा अब आगे जारी नहीं रहेंगी, नहीं चलेगी साहब की मनमानी, बिजली चोरी की सुनवाई में अभियंताओं की जिम्मधारी होगी तै, वीसियार विवाद में निस्तारण में पारदर्शिता लाने की कवायर, राजस्थान विद् दंड के आधार पर यथावत रखी गई वीसियार की राशी, ये सब कुछ आदेश में करना होगा सक्षम अधिकारी को सपष्ट, बिना पुखता कारण के राशी कम हुए तो जिम्मधारी होगी तै, अभी तक फील्ड में अभियंता चेहरा देख कर देते थे मौखिक आद अभियंता कार्याले में जमा करवानी होगी राशी, सिविल लाइबिलेटी राशी का 10 प्रतिशत या 5 लाख रुपए जो भी कम हो, वृत इस्तरिय समीती में की जाएगी 5 लाख रुपए तक की सुनवाई, संभाग इस्तरिय समीती में होगी 20 लाख तक के मामले की सुनवा वही समीती की और से आवेदन मिलने के 30 दिन में निस्तारण करना जरूरी होगा जिसकॉम की इस ववस्था से उब्भोकताओं को निश्यत तोर पर राहत मिलेगी विकास शर्मा, First India News, जैपूर